आज एक अंगूर बेचने वाले भैया गली में आए और बताने लगे कि ये सिर्फ ऐसे फ्रूट की तरह खाने में काम नहीं आता, ये है फलों का राजा और ये बहुत ही अच्छी चीज़ों में काम में आ सकता है। मैंने अंगूर बेचने वाले भैया से पूछा ये क्या काम आएगा, तो बताए इसको थोड़ा सा निकाल के अलग से तल लेना, यानी कि एक किलो आप ले जा रहे हो तो 800 ग्राम तो खा लेना, लेकिन 200 ग्राम थोड़ा सा तल लेना। मैंने कहा भैया क्या बात कर रहे हो आप, तो 200 ग्राम मेरे अंगूर को ख़राब कराओगे। माना अंगूरों का मौसम है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी कि मैं इनको फ्राई कर दूँ। तो बताने लगे कि आप एक बार फ्राई तो कर लो भाई साहब, आप मुझे याद रखोगे, इस चीज़ को भी याद रखोगे। मैंने कहा बताओ अंगूर वाले भाई आप कहना क्या चाहते हो। तो बोले आप हल्का सा देसी घी या फिर तेल में अंगूर को फ्राई कर लो, और जब ये हल्का सा पीला पड़ने लग जाए, यानी कि ये हरे रंग का है अभी, तो इसमें हल्का सा पीलापन आ जाएगा जब ये फ्राई हो चुका होगा, तो आप उसके बाद इसे बाहर निकाल लेना। मैंने कहा ठीक है निकाल लेंगे, लेकिन इसका बनवाओगे क्या आज, कुछ बताओ विस्तार में। तो बोले मैं काफ़ी सालों से अंगूर बेचता हूँ, इस मौसम में मैं अंगूर बेचता हूँ और साथ ही में ये रेसिपी भी ज़रूर बचाता हूँ, तो मैं आपको आज ये रेसिपी बता रहा हूँ। अंगूर बेचने वाले भैया बताने लगे कि ये अंगूरों को हम अब हमने बर्फ़ में डाल लेना है जो हम फ्राई कर रहे हैं। मैंने कहा बर्फ़ में डालना है? कहते हैं हाँ, लेकिन सबसे पहले आपको इसका ऑयल निकाल लेना है। मैंने कहा ठीक है। तो बोले जो 200 ग्राम आपने अंगूर फ्राई करे हैं, इनका ऑयल निकालने के लिए आप कोई भी एक ऐसी करछी ले लीजिए जिसमें से ऑयल जो है वो ईजिली पास हो जाएगा। ठीक है, हमने एक ऐसी करछी ले ली और उसमें से इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल गया। उसके बाद अंगूर बेचने वाले भैया बोले कि आपको जैसे मैंने कहा था इसको बर्फ़ के ऊपर ठंडे पानी में डालना है। मैंने कहा ठीक है, लेकिन उससे होगा क्या? तो वो बोले इससे इसका फालतू का तेल भी निकल जाएगा और साथ ही में जल्दी ठंडे भी हो जाएंगे। तो हमने इसको ठंडे पानी में डाला और उसके ऊपर से इसके बर्फ़ भी डाल दी। अब अंगूर वाले भैया बोले कि आपको क्या करना है, ये जब तक हल्का ठंडा पड़ जाए आपको आगे की प्रक्रिया पूरी कर लेनी है। मैंने कहा ठीक है। तो बोले आप एक कढ़ाई ले लो और आपको थोड़ा सा इसमें चीनी और गुड़ डालना होगा, साथ में उससे पहले देसी घी डालना होगा। मैंने कहा ये तो बहुत ही बढ़िया शक्कर बन जाएगी, गुड़ वाला कैरेमल चीनी वाला कैरेमल बन जाएगा घी में। कहते बिल्कुल सही समझे, इसीलिए आप आप चीनी और गुड़ को इसके अंदर डाल दो। मैंने कहा ठीक है, लेकिन वहाँ तो अंगूर भी ठंडे हो गए होंगे, उनका क्या करना है? तो बोले जब तक ये हल्का मेल्ट होता है आप चलो वापस अंगूर की तरफ, और वो भी पानी में ठंडे हो गए हैं तो इनको भी अब आप अलग कर लो। मैंने कहा ठीक है। तो एक एक करके सारे के सारे बोले अंगूरों को अलग कर लो और उसके बाद इसे एक मिक्सी के जार में डाल दो। मैंने कहा मिक्सी के जारों में अंगूर का क्या होगा? तो बोलने लगे देखो मैं आपको जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे एक बार करो तो सही। मैंने कहा ठीक है भैया। तो उन्होंने मुझे बहुत ही खास चीज़ बता डाली। उन्होंने बताया कि ये जो अंगूर है इसका हमें एकदम बढ़िया पल्प निकाल लेना होगा। मैंने कहा इस पल्प का गुड़ के अंदर चीनी के अंदर तो इस्तेमाल नहीं होने वाला, इसका करेंगे क्या? तो बोले अभी मैं आपको विस्तार में बताता हूँ, सबसे पहले इसका पल्प तैयार करो हल्का सा दूध डाल के।
मैंने कहा ठीक है। बोले एक्स्ट्रा ऑयल निकल गया है, बर्फ़ में ठंडा भी हो गया है, दूध डाल के इसका पेस्ट भी बन गया है। अब वापस चलते हैं हमारे गुड़ की तरफ, जहाँ पे हमने चीनी और गुड़ को चाशनी में इसको कैरमलाइज करने के लिए रखा था। मैंने कहा ठीक है, यहाँ तो ये कैरमलाइज हो रहा है। तो कहते बस इसे हल्का कैरमलाइज होने दो, ये सब कुछ पिघलने दो। कैरमलाइज नहीं पूरा करना, मैं कहूँगा यूँ तो कि इसको अच्छे से पूरा पिघलने दो। मैंने कहा ठीक है, पिघलने के बाद क्या करना होगा? तो अंगूर वाले भैया बोले कि सुनो, मैं घर में अक्सर ये चीज़ बनवाता हूँ। अब ये जो पूरा का पूरा कैरमलाइज हो रहा है, इसमें जो अभी हमने आपके सामने अंगूर का एक ख़ास पेस्ट बना के तैयार करा था दूध के अंदर, उस पेस्ट को अब हम इसके अंदर डालेंगे। मैंने कहा भला उस पेस्ट का इसके अंदर क्या काम, ये क्या कोई अंगूर की रेसिपी बन रही है? तो बोले हाँ, अंगूर की रेसिपी ही तो बन रही है, यहाँ पे हम एक अंगूर की खास चीज़ बना रहे हैं। तो बोले हमारा जो ये सारी चीनी और गुड़ है बस मेल्ट होना शुरू हो चुका है, लगभग पाँच सेकंड में और ये अच्छे से पिघल जाएगा। और उसके बाद अब मैं इसके अंदर वो सारा जो हमने पेस्ट बना के तैयार करा था वो डाल दूंगा। मैंने कहा ये कौन सी रेसिपी हुई भला, ये बन क्या रहा है? तो वो बताने लगे कि सुनो, ये हमारी जो रेसिपी है बहुत ऑथेंटिक है, एकदम अच्छी है, प्योर है, इस मौसम की है, क्योंकि अंगूरों का मौसम चल रहा है और आप इसे ट्राई करने के बाद बेहद खुश होने वाले हैं। महंगी महंगी बाज़ार से मिठाई तो लेके आते हो, लेकिन एक बार ये देसी घी की मिठाई जो अंगूर में बन के तैयार हुई है इसको भी ट्राई कर लो। मैंने कहा आखिर ये अंगूर की मिठाई बन के आ रही है। तो बोले अभी हमें सबसे पहले इसको देसी घी के अंदर और चाशनी के अंदर भूनना था। ये हम भून रहे हैं और इसमें साथ ही में हम आधी से पौनी कटोरी के आसपास इसमें सूजी ऐड करेंगे। मैंने कहा सूजी का क्या होने वाला है? तो बोले देखो इससे दो रेसिपी बन सकती हैं, पहली आप इससे अंगूर की बर्फ़ी और दूसरा आप इससे अंगूर का हलवा, दोनों में से जो भी आप चाहते हो वो बना सकते हैं। मैंने कहा अंगूर की बर्फ़ी, अंगूर का हलवा, ये भी भला होता है क्या? तो बोले देखो हम लोग अंगूर के बारे में ज़्यादा इसलिए भी जानते हैं क्योंकि हम लोग इन अंगूरों को रोज़ गली में आपको देने भी आते हैं और इनके बारे में हम जानते भी हैं, इसीलिए उन्होंने बताया कि आज आपको इसको ऐसे बना लेना है। अब आप इसमें हल्का सा दूध ऐड करें, ड्राई फ्रूट ऐड करें, आपकी बर्फ़ी या फिर अंगूर का हलवा तैयार है। देखो अगर आप कम दूध डालोगे तो इसकी बर्फ़ी बन जाएगी और अगर आप हल्का दूध ज़्यादा डालोगे तो ये हलवा बन जाएगा। मैंने कहा खुशबू तो काफ़ी अच्छी आ रही है, ये सचमुच में अच्छा लगेगा भी। आप मानेंगे नहीं दोस्तों, जब ये मैंने खाया तो मुझे ये इतना टेस्टी लगा, मुझे लगा ये स्वीट डिश शायद मैं आज तक चख क्यों नहीं पाया था, मुझे आज तक पता क्यों नहीं चल पाई, इतनी स्वादिष्ट भी मिठाई हो सकती है क्या, वो भी अंगूर की। तो ये मुझे तब पता चला जब ये रेडी हुई। अब इसमें अगर मैं हल्का दूध थोड़ा कम डालता तो ये अंगूर की बर्फ़ी बन के तैयार हो जाती, और जो कि हल्का दूध ज़्यादा डाला है तो ये अंगूर का हलवा बन के तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही जल्दी आप देखेंगे कैसे दूध मिक्स होता चला जाएगा इस मिश्रण के अंदर और बस आपकी रेसिपी झटपट तैयार।
कैसी लग रही है दोस्तों आप ये मुझे बताइएगा ज़रूर, क्योंकि हम बेहद मेहनत करके आपके लिए रोज़ एक ऐसी अच्छी रेसिपी लेके आते हैं और आशा करते हैं कि आपको एक अच्छी अच्छी चीज़ बता पाएंगे और आप उन्हें घर में ट्राई करके ये नई और यूनिक चीज़ें बना पाएंगे। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा हो चुका है अब ये अंगूर का हलवा, कितना बढ़िया हो गया है। अब बस इसको फाइनल हम पकाएंगे हल्का सा और, और ये अपने आप पैन को छोड़ने लगेगा और उसके बाद हम इसके ऊपर हल्का सा ड्राई फ्रूट लगा के इसका हलवा बना देंगे। और अगर हम इसकी बर्फ़ी बनाते हैं तो हम इसे एक ट्रे में सेट कर लेते हैं और हल्का दूध और कम डालते हैं। बस ये बन के तैयार है फ्रेंड्स। समय आ चुका है, इसके ऊपर हल्का ड्राई फ्रूट लगा देते हैं। तब तक आप ज़रूर बताइएगा आप कहाँ से देख रहे हैं ताकि हम आपको thanks कर सकें। और ये हल्का केसर भी इसके ऊपर लगा दिया है। समय आ गया है कटोरी में डालने का और आपसे इसकी हल्की सी तारीफ़ ले लेने का, क्योंकि बहुत मेहनत करके बहुत ही स्वादिष्ट ये अंगूर का हलवा बना है। मैं चलता हूँ दोस्तों, बाय बाय, thank you.